नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे Farmtrac के एटम सीरीज के बारे में। ये जो अभी एटम हम लोग देख रहे हैं, एटम ये 26 एचपी का ट्रैक्टर है और ये बात करें तो एस्कॉर्ट्स का अपना मिनी ट्रैक्टर है। तो आइए शुरू करते हैं इस ट्रैक्टर के बारे में अधिक जानकारी। तो दोस्तों, अगर इसके इंजन की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है तीन सिलेंडर का इंजन, जो कि 1318 सीसी का दमदार इंजन है। और अगर इसके हॉर्स पावर की बात करें तो ये 28 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है। और अगर इसके इंजन आरपीएम की बात करें तो ये 2600 आरपीएम पे आपको ये देता है। अगर इसके क्लीनर की बात करें तो इसमें आपको मिलता है ड्राई टाइप एयर क्लीनर। और अगर इसके गियर बॉक्स की बात करें तो इसके गियर बॉक्स आपको कांस्टेंट मैश टाइप के मिलते हैं। और क्लच इसमें आपको सिंगल क्लच मिलेगा, डुअल क्लच का ऑप्शन नहीं आता इसमें। और अगर इसमें शिफ्टिंग की बात करें तो इसमें साइड शिफ्ट ट्रैक्टर आपको मिलता है। अगर इसके मैक्सिमम स्पीड की बात करें तो 24.3 किलोमीटर की मैक्सिमम स्पीड है। और अगर इसके हाइड्रोलिक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है एडीडीसी टाइप का हाइड्रोलिक। और अगर इसके हाइड्रोलिक की अगर लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये आपको मिलता है 750 किलोग्राम की। और अगर इसके ब्रेक की बात करें तो इसमें ऑयल ब्रेक मिलते हैं, साथ में इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है पावर स्टीयरिंग का भी ऑप्शन। अगर इसके पीटीओ की बात करें तो 540 आपको स्टैंडर्ड आरपीएम इसमें मिलते हैं। और अगर इसके टायरों की अगर हम लोग बात करें तो इस टायर में आप, इस ट्रैक्टर में आपको आगे के छः बारह के टायर और पीछे के आपको आठ अठारह या फिर आठ तीन बीस के ऑप्शन के साथ भी ये ट्रैक्टर आपको उपलब्ध होता है। अगर इसके फ्रंट एक्सल की बात करें तो ये फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर होता है। और अगर इस ट्रैक्टर के अगर अदर्स फीचर की बात करें तो एलईडी हेडलैम्प मिल जाता है आपको, इसमें फ्रंट बम्पर मिल जाएगा, टो हुक मिल जाएगा आपको, डीलक्स सीट मिलेगी। देन इसके बाद डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाएगा, डीसीवी वाल्व मिल जाएगा, जो कि हाइड्रोलिक से चलने वाले इम्प्लीमेंट्स को चलाने के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट लॉक मिल जाएगा। अगर ट्रांसपोर्ट लॉक की अगर फीचर की बात करें तो जैसे अगर कोई इम्प्लीमेंट हम लोग पीछे बांध करके लेके जाते हैं सड़क पे उसको उठा करके, तो वहाँ पर ये आपको काफ़ी हेल्पफुल कर देता है कि वो इम्प्लीमेंट्स आपको नीचे गिरने नहीं देता है।